Hello Dosto, आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे एक Penny stock के बारे में जो मात्र यहाँ पर तीन रुपये पर मिल रहा है। कंपनी में बहुत दिग्गज और ज़बरदस्त बातें नजर आती है। यहाँ पर कंपनी कितनी अच्छी परफॉर्म कर सकती है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि Penny stock में पैसा तो अच्छा खासा बन भी रहा है और Penny stock बना के भी दे रहे हैं। तो स्टॉक में कितना दम है उसके बारे में बात करेंगे। अब यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप लिसन करेंगे तो अंडरस्टैंडिंग आपको बिल्कुल हो जाएगा कि Penny stock कितना ज़बरदस्त चल सकता है। यहाँ पर कंपनी में बेनिफिट की बात बताना चाहूँगा। एक है देखिए, कंपनी के क्लाइंट बहुत ही ज़बरदस्त क्लाइंट नजर आते हैं, बड़े बड़े इंडस्ट्री इनके क्लाइंट नजर आते हैं। और इंटरेस्टिंग बात देखेंगे तो इसके अंदर आपको कहूँगा फॉरेन निवेशक का स्टेक। Penny stock आपको बहुत ही कम नजर आएंगे इंडिया में, जिनमें यहाँ पर फॉरेन निवेशक इन्वेस्ट करते हैं बोलकर। ये ऐसा Penny stock है देखिए, उसमें यहाँ पर सेवन परसेंट के करीब का स्टेक आपको नजर आएगा फॉरेन निवेशक का। मैं आपको प्रूफ के साथ दिखा भी दूंगा। ये सभी चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि स्टॉक में कितना दम है। पचास रुपये तक जाने की पूरी यहाँ पर मैं आपको कहूँगा कोशिश कर सकता है स्टॉक। अब ऐसी क्या बातें हैं, सब कुछ लिसन करना बेनिफिट आपको पता चलेगा। ऑटो सेक्टर के जितने भी पार्ट होते हैं दोस्तों, उसमें कंपनी बिजनेस करती है। यहाँ पर मैं आपको कुछ पार्ट की इमेजेस दिखाने की कोशिश करूँगा। टू व्हीलर हो, कमर्शियल व्हीकल हो, छोटा बड़ा जो भी व्हीकल होता है उसमें आप देखेंगे ऐसा नहीं कि सभी यहाँ पर एक बार ही कोई व्हीकल बन जाता है, उसके कुछ सब पार्ट्स और कुछ आपको कहूँगा टूल जो होते हैं उससे रिलेटेड बनता है। तो इसमें यहाँ पर इसका कंपनी का वेटेज बहुत अच्छा है उसमें, और आपको बताना चाहूँगा इसका बिजनेस बहुत अच्छा चलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ पार्ट नजर आएंगे आपको, एक कंपनी के वेबसाइट पर जाकर विजिट मारेंगे तो आपको पता जरूर चलेगा। और क्लाइंट की बात करें तो टाटा मोटर्स है दोस्तों, और इंडिया की कुछ और यहाँ पर फॉरेन कंट्रीज़ की भी यहाँ पर आपको कंपनी नजर आएगी। तो कंपनी के यहाँ पर क्लाइंट में बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन, और यहाँ पर आपको कहूँगा इंडियन रेलवे आल्सो यहाँ पर इनके क्लाइंट नजर आते हैं। तो देख लीजिए ऐसे बढ़िया तरीके से इनके क्लाइंट है, तो और क्या देखेंगे कंपनी में। यहाँ पर हम बात करेंगे कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग और साथ साथ यहाँ पर फॉरेन निवेशक का स्टेक। यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं फॉरेन निवेशक का स्टेक कितना है, तो उनके पास अभी आपको नजर आएगा सेवन पॉइंट यहाँ पर एटीन परसेंट का स्टेक उनके पास अभी अवेलेबल है। और बढ़िया बात, डी के पास भी आपको कहूँगा जीरो पॉइंट वन परसेंट बोले तो आपको कहूँगा कुछ ना कुछ यहाँ पर डी भी इन्वेस्ट कर कर देख चुके हैं और उनके पास अभी भी अवेलेबल है। तो इस पे से आपको क्या समझता है कि स्टॉक में बेहतरीन बात है, इसी वजह से यहाँ पर इन्वेस्टर पैसे लगाने की कोशिश कर रहे हैं। अभी यही बात नहीं दोस्तों, मैं आपको कहूँगा कंपनी के बारे में और भी इंटरेस्टिंग बातें मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, लिसन जरूर कीजिए, आपको समझ में आ जाता है कि कंपनी कितनी अच्छी बोलकर। यहाँ पर आपको बताना चाहिए, देखिए जिस तरीके से यहाँ पर एक फॉरेन इन्वेस्टर जो है, इन्होंने यहाँ पर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करने वाली जो कंपनी है उन्होंने आपको दिख जाएगा यहाँ पर इन्वेस्ट कर दिया है। यहाँ पर एल टी एस जो इन्वेस्टमेंट फंड जो है उन्होंने यहाँ पर देख लीजिए J M T auto limited का यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का स्टेक खरीदा है। और आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं कितने, तो यहाँ पर आपको कहूँगा टू पॉइंट फाइव मिलियन शेयर खरीदे, टू पॉइंट फाइव मिलियन, एक मिलियन बोल तो दस लाख शेयर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीस लाख ऊपर बोल तो कितने, तो आपको बताना चाहूँगा लगभग बात करें तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा कि पच्चीस लाख शेयर यहाँ पर खरीदे गए। तो इतना ज़बरदस्त और बेहतरीन तरीके से यहाँ पर खरीदारी हो रही है स्टॉक में इतने कम प्राइस पर। और आपको कहूँगा देखिए उन्होंने खरीदा भी किस लेवल पर तो तीन रुपये चार पैसे पे। तो इतना ज़बरदस्त तरीके से बाहर के लोग क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपको कहूँगा उनको कुछ ना कुछ कंपनी में दम दिखता होगा, इसी वजह से, नहीं तो कोई भी इन्वेस्ट नहीं करेगा दोस्तों ऐसा ही किसी पैसे यहाँ पर डुबाने कोई कंपनी में। तो आ जाते हैं और बात करते हैं कंपनी के बारे में। J M T auto sector की बात करें तो यहाँ पर आपको बताना भी चाहूँगा, टू व्हीलर हो, साथ साथ आप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कमर्शियल व्हीकल, हेवी व्हीकल होते हैं, ट्रैक्टर्स होते हैं, ऑयल गैस रिलेटेड चलने वाली जो भी गाड़ियाँ होती है, यहाँ पर आप देखेंगे तो डीजल से रिलेटेड भी, पेट्रोल से रिलेटेड भी जो व्हीकल चलते हैं उनके इंजन के पार्ट, अलग अलग बेरिंग जो होती है वो सब कुछ बनाने का गियर बॉक्स, गियर बॉक्स में भी अलग अलग थिंग्स होते हैं, वो सभी छोटी मोटी जो चीज़ें होती है ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर कर प्रोवाइड करती है। कंपनी को छोटा मत समझना, मैं आपको हर वक्त कहता हूँ कोई भी छोटी चीज़ उसका इंपॉर्टेंट हर वक्त होता है। उसी तरीके से इस कंपनी की जो प्रोडक्ट है उसका भी इंपॉर्टेंट हर किसी कंपनी के लिए अलग अलग है दोस्तों, क्योंकि इनके क्लाइंट अच्छे हैं और साथ साथ बिजनेस में थोड़ा बहुत यहाँ पर चलते नजर आ रहा है। ऐसे स्टॉक में आप दोस्तों बहुत ही कम पैसे लगाना, क्योंकि आपको बेनिफिट मिलेगा ज़रूर, बट ये भी याद रखना पड़ेगा कि स्टॉक में इंप्रूवमेंट उतनी होनी चाहिए। इस बात को याद रख कर इन्वेस्ट करना, आप सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये उससे ज़्यादा नहीं लगाना, क्योंकि रिटेल निवेशक लाते ही कम जो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कैपिटल लाते हैं तो उससे यहाँ पर उनको लॉस हो गया तो दोस्तों यहाँ पर बहुत मुश्किल होगी। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि रिटेल निवेशक का जो इन्वेस्ट करने का जो दायरा होता है वो फिलहाल आपको कहूँगा कमी होता है, क्योंकि वो फिक्स टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट नहीं करते, वो यहाँ पर पोजिशनल देखते हैं, कुछ यहाँ पर Penny stock देखते हैं, तो उनमें आपको सभी चीज़ें देखकर इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ये बातें रियलिटी है, इसको आप समझा करिए। क्या होता है, कुछ चीज़ें आप मिस कर देंगे तो आपको लॉस हो सकता है। यहाँ पर हम कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी में आपको रेवेन्यू दिख जाएगा दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरीके से कंपनी ने इंप्रूवमेंट की है और कंपनी प्रॉफिट में नजर आती है। यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है। कंपनी ने आपको कहूँगा एक बार बोनस भी दिया है और आपको कहूँगा दो बार स्प्लिट किया है। तो इतनी बेहतरीन कंपनी, ऐसा नहीं है कि कंपनी ख़राब है बोलकर, कंपनी ने आपका बहुत ही अच्छा किया है। हर वक्त आपको कहूँगा जो कंपनी की हिस्ट्री देखेंगे तो पता चलता है कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्म करती थी पहले। यहाँ पर आप 2019 तक देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट हो रहा था। बाद में सडनली आपको कहूँगा गिरावट आई थी क्योंकि लॉकडाउन, और इससे तो आप सभी जानते हैं ऑटो सेक्टर पूरी तरीके से तबाही था और उनका कुछ यहाँ पर बिजनेस चल नहीं रहा था। अब यहाँ पर अगले जो रिजल्ट आएंगे उस हिसाब से भी देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कंपनी कितना अच्छा इंप्रूव कर रही है। कंपनी के रिजर्व की बात करें तो पिछले यहाँ पर 2019 के रिजर्व देखेंगे 130 करोड़ के नजर आते हैं और अभी देखेंगे तो आपको कहूँगा 81 करोड़ के। तो यहाँ पर आप देखेंगे इन चीज़ों में आपको नजर आएगा कि जो रिजर्व थोड़े यहाँ पर कम होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि कंपनी प्रॉफिट नहीं जनरेट कर पा रही है, इसलिए कंपनी यहाँ पर रिजर्व में कमी आती है। तो यहाँ पर आप सभी चीज़ें देख चुके होंगे। अब यहाँ पर शेयर के प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। शेयर देखिए साठ रुपये तक चल चुका है और इसकी जर्नी की बात करें तो आप देख लीजिए कितना पुराना स्टॉक है। बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर इंप्रूवमेंट करता था। सडनली यहाँ पर जो बिजनेस नहीं चलने की वजह से डाउन ट्रेंड देखेंगे तो आपको बताना चाहूँगा, डाउन ट्रेंड देखिए यहाँ पर कहाँ से आया 2018 से। बिल्कुल आप यहाँ पर जानते हैं कि 2018 से सभी ऑटो सेक्टर के बारे में यहाँ पर गवर्नमेंट ने कुछ अच्छे डिसीजन नहीं लिए थे, इस वजह से इनमें यहाँ पर आपको अच्छी खासी गिरावट नजर आती है। इस वजह से यहाँ पर ये भी स्टॉक में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर नजर आता होगा कि यहाँ पर 2017-18 के बीच में यहाँ पर स्टॉक में डाउन ट्रेंड आपको नजर आता होगा। बिल्कुल अच्छी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करते हैं, स्टॉक पहले बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता था और अभी भी आगे करेगा, कंपनी का बिजनेस जिस तरीके से उभरेगा। तो यहाँ पर हम एक महीने की बात करें तो स्टॉक ने देख लीजिए कहाँ से जर्नी स्टार्ट की थी और कहाँ पर पहुँच चुका है। आठ रुपये का इसने फिफ्टी हाई भी बनाया है और अच्छी तरीके से इंप्रूवमेंट करके दिखाई है। आई होप ये सभी इन्फॉर्मेशन देखने के बाद आप अच्छी तरीके से अंडरस्टैंडिंग हो चुके होंगे कि आप इस स्टॉक में क्या करना चाहेंगे क्या नहीं, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ चुका होगा। Thank you so much. Video अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना और आपको जो भी वीडियो चाहिए कोई भी स्टॉक पर तो मुझे बताना ज़रूर, मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। Thank you.